हेलो बच्चों, education axis में आपका स्वागत है। क्या कह रहा है इस प्रश्न में, यदि 6 8 5 x 4 7 और 8 का माध्य 7 है तो x का मान ज्ञात कीजिए। मतलब यहाँ पर जो दिए गए हैं चर 6 8 5, यहाँ पर जो चौथा चर दिख रहा है ये लुप्त है, ये मिस है, तो इसका वैल्यू क्या है ये बताइए ताकि माध्य 7 हो जाए। ओके, तो एक फॉर्मूला है माध्य के लिए, लिखेंगे चूंकि माध्य बराबर x one plus x two x three so on x n by n, ये माध्य ज्ञात करने का आपका फॉर्मूला हो गया। ठीक है, तो माध्य हमें ज्ञात है कितना, सेवन, तो माध्य के सामने लिख दीजिए माध्य। एक्स वन मतलब जो पहला चर है आपका कितना है छः, एक्स टू दूसरा चर, एक्स थ्री तीसरा चर, फिर एक्स थ्री के बाद एक्स फोर फाइव सिक्स होगा, इसलिए सोन लगा हुआ है। तो फिर अगला पद हो गया एक्स, उसका अगला पद चार, फिर अगला पद सात, फिर उसका अगला पद आठ। ठीक है, तो कुल कितने पद हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो इनकी गिनती जितनी होती है वही n का वैल्यू होता है, तो n बराबर हो गया सात। ओके, अब क्या करेंगे, इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक डालिए, बट्टा और बराबर जब भी दिखता है तो हम क्या करते हैं, क्रॉस गुना, सबको जोड़ लीजिए पहले, आठ सात पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, और उन्नीस पाँच हो जाएगा चौबीस, चौबीस और आठ हो जाएगा बत्तीस, बत्तीस और छः हो जाएगा अड़तीस। तो अड़तीस को एक से गुना करेंगे तो अड़तीस प्लस फिर ये x भी तो है, x को एक से गुना करेंगे तो x is equal to इधर से सात को सात से गुना कीजिए तो उनचास आ जाएगा, और x बराबर उनचास और अड़तीस लेफ्ट टू राइट जाएगा तो माइनस अड़तीस। ओके, और तो x का वैल्यू कितना आ गया, एक, चार में से तीन गया तो एक, तो x का वैल्यू कितना आया ग्यारह, आंसर। ओके।